नमस्कार, मैं हूं praveen gautam. जब सोशल मीडिया पर कई लोगों ने सवाल उठाया, विपक्षी नेताओं ने सवाल उठाया, कई वरिष्ठ पत्रकारों ने सवाल उठाया कि क्या pm modi के सारे इंटरव्यू स्क्रिप्टेड होते हैं, pm modi आखिरकार उन्हीं पत्रकारों को इंटरव्यू क्यों देते हैं जो pm modi की तारीफ करते हैं और कोई काउंटर सवाल नहीं किया जाता। कई पत्रकारों ने यहां तक आरोप लगा दिया कि pm modi के इंटरव्यू में जिन कैमरों का इस्तेमाल होता है वो भी पीएमओ की तरफ से दिए जाते हैं। जब इसे लेकर गंभीर आरोप लगे तो सोशल मीडिया पर इस बात को लेकर साबित करने की होड़ लग गई। pm modi का इंटरव्यू करने वाले पत्रकार दावा करने लगे कि कैमरे भी खुद के होते हैं, सवाल भी खुद के होते हैं। Manak Gupta, Rana Yashwant जैसे पत्रकारों ने जब इस बात को लेकर बड़े दावे किए तो वरिष्ठ पत्रकार ajit anjum ने चैलेंज दिया है, बाकायदा खुलासा किया है कि किन चैनलों के इंटरव्यू में पीएमओ के कैमरों का इस्तेमाल किया गया और इंटरव्यू में क्या क्या खेल किया गया। ajit anjum ने जो आरोप लगाए हैं, जिस तरह का खुला चैलेंज दिया है, उसे लेकर इस चैनल के पत्रकारों को जवाब देना चाहिए। pm modi का इंटरव्यू करने वाले पत्रकारों को जवाब देना चाहिए। पहले आपको बताते हैं कि Rana Yashwant और Manak Gupta आखिरकार लिखते क्या हैं, जिसे लेकर ajit anjum जवाब देने को मजबूर हो जाते हैं और छाती ठोककर चैलेंज देते हैं इन पत्रकारों को और कई चैनलों पर pm modi के इंटरव्यू को लेकर बड़ा खुलासा करते हैं। पहले जरा सुनिए कि Manak Gupta pm modi के इंटरव्यू को लेकर जो सवाल उठाए जा रहे हैं उसे लेकर क्या कहते हैं। Manak Gupta जो कि न्यूज़ चौबीस के एंकर हैं और pm modi का इंटरव्यू किया था, वो कहते हैं, ये अफवाह कौन फैला रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इंटरव्यू में कैमरे भी पीएमओ के होते हैं, क्रू भी पीएमओ का, सवाल भी उनके होते हैं और शूट भी पीएमओ करवाता है। यह भी कहीं सुना था कि शूट करने के बाद पूरा फुटेज पीएमओ रखता है और एडिट करने के बाद ही फाइनल इंटरव्यू चैनल को दिया जाता है। यह सब झूठ और सरासर बकवास है। pm modi के मेरे इंटरव्यू में सारे कैमरे, इक्विपमेंट भी हमारे थे, क्रू भी हमारा था, सवाल भी हमारे थे, शूट भी हमने किया, रो फुटेज भी हमने अपने पास रखा और पूरा प्रोडक्शन एडिट भी हमने खुद किया। शुरू से लेकर आखिर तक एक इंडिपेंडेंट तरीके से किया गया इंटरव्यू हमने आपके सामने रखा है। एस पी जी की सख्त सिक्योरिटी प्रोटोकॉल के बावजूद एकदम स्मूथ तरीके से पूरा इंटरव्यू हुआ। अब तक इस चुनाव में ऐसे दसियों इंटरव्यू हो गए होंगे। इतने इंटरव्यू एक चुनाव में pm modi ने पहले कभी नहीं दिए। इतने इंटरव्यू तो शायद इस बार बड़े विपक्षी नेताओं ने मिलकर भी नहीं दिए। इतने कड़े प्रचार के बीच भीषण गर्मी में जिस खुले मन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस बार इतने इंटरव्यू दे रहे हैं, वो भी मीडिया के लिए, लोकतंत्र के लिए सुखद कदम है। देश भर में फैली इतनी ग्रैंड एक्सरसाइज को सीमलेस तरीके से कराने के लिए पीएमओ की मीडिया टीम भी बधाई की पात्र है। पीएम ने इस बार अपने इंटरव्यूज में मुद्दा भी शायद ही कोई छोड़ा हो। उन पर जिन मुद्दों पर चुप्पी साधने के आरोप लगे, मैंने वो सवाल पूछे और उन्होंने खुलकर जवाब भी दिए। और हां, ताकि सनद रहे, इंटरव्यू में कोई टेलीप्रॉम्प्टर भी नहीं था। तो Manak Gupta कहते हैं कि इतनी सख्त सिक्योरिटी में भी स्मूथ तरीके से इंटरव्यू हुआ, तो क्या प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी इंटरव्यू में दखल करेगी? मतलब कैसा लॉजिक है? मतलब तारीफ करने के भी कोई अच्छे बहाने तो खोजिए।
माना कि आपका इंटरव्यू स्क्रिप्टेड नहीं होगा, माना कि आप खुद कैमरे लेकर गए होंगे, लेकिन क्या आपने पीएमओ के अंदर इंटरव्यू किया? यही सवाल ajit anjum ने उठाया है। ajit anjum ने क्या जवाब दिया वो आगे दिखाएंगे। पहले rana yashwant का भी एक ट्वीट देखिए, जिसमें rana yashwant कहते हैं, प्रधानमंत्री का इंटरव्यू इंडिया न्यूज ने किया, कैमरा हमारा, लाइट हमारी, चिप हमारा और सवाल हमारे, सब साथ आए। ये कौन कहता है कि आपका कुछ नहीं होता? जब तक आपका निजी अनुभव नहीं हो, इस तरह का प्रोपेगेंडा आपकी विश्वसनीयता खत्म करता है। जब Manak Gupta और rana yashwant ये दावा करते हैं कि अफवाह फैलाई जा रही है कि पीएमओ कोई सवाल नहीं देता, पीएमओ कोई कैमरा नहीं लगाता, सब कुछ चैनल का होता है, तो ajit anjum चैलेंज करते हुए जवाब देते हैं और कहते हैं, आपने चूंकि मेरे लिखे का काउंटर किया है, इसीलिए अब मेरा जवाब। मेरी जानकारी के मुताबिक पीएम आवास में हुए चार इंटरव्यू की रिकॉर्डिंग पीएमओ के सेट के जरिए ही की गई थी। कैमरा भी उनका था, लाइट साउंड भी उनका था, एडिटिंग भी उनकी थी, प्रोमो और टीजर भी पीएमओ से ही आया था। सहूलियत के लिए चार चैनलों के नाम बता रहा हूं, आज तक, न्यूज अठारह, टीवी नाइन और नवभारत टाइम्स now. इन चारों के एंकर और एडिटर खाली हाथ आए और इंटरव्यू के बाद खाली हाथ गए। पीएमओ की तरफ से इन चारों चैनलों को एडिटेड टेप मिला, प्रोमो भी वहीं से आया, टीजर भी एडिट होकर मिला। अगर इनमें से कोई चैनल या उसका संपादक कह दे कि मेरी बात गलत है और साबित हो जाए तो मैं सार्वजनिक तौर पर माफी मांग लूंगा। अगर बात गलत हो तो कबूल करने में कोई हर्ज नहीं। मैंने पहले भी कहा था कि पीएम आवास में होने वाले इंटरव्यू सरकारी सेटअप में हुए हैं, अपनी बात पर कायम हूं। आपने शायद पीएम आवास पर इंटरव्यू नहीं किया है, इसीलिए पीएम आवास पर हुए इंटरव्यू के लिए आपको जानकारी भी नहीं होगी। rana yashwant. तो Manak Gupta और rana yashwant को जवाब देते हुए ajit anjum चार चैनलों का नाम लेते हैं। दोस्तों, कैमरा किसका है यह बड़ा सवाल नहीं है। हालांकि यह गंभीर सवाल खड़ा किया है ajit anjum ने कि आखिरकार टीवी चैनलों पर जो टेलीकास्ट होगा प्रोमो टीजर, वो आखिरकार पीएमओ में एडिट कैसे हो सकता है। अगर इस बात में सच्चाई है तो ये गंभीर आरोप हैं। सबसे बड़ा सवाल यह खड़ा होता है कि सवाल क्यों नहीं किए जाते। अगर पत्रकार कायदे के सवाल करते, प्रधानमंत्री से काउंटर सवाल करते, प्रधानमंत्री को असहज करने वाले सवाल करते, क्योंकि देश में बहुत सारे मुद्दे हैं, बेरोजगारी को लेकर, महंगाई को लेकर, इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर, बीजेपी वॉशिंग मशीन को लेकर, विपक्षी नेताओं पर सेलेक्टिव कार्रवाई को लेकर, अगर उसमें कायदे से काउंटर सवाल किए जाते, जैसा कि निर्मला सीतारमण से एकाध किया गया, स्मृति ईरानी से एकाध बार किया गया, तो pm modi से आखिरकार क्यों नहीं किए गए? pm modi के भाषणों को लेकर, हिंदू मुस्लिम की राजनीति को लेकर अगर काउंटर सवाल किए जाते तो शायद देश के प्रधानमंत्री जवाब नहीं दे पाते। अगर तीखे सवाल किए जाते तो कोई ये सवाल उठाता ही नहीं कि कैमरा किसका था, सवाल किसके थे। सबसे बड़ा मुद्दा है कि पत्रकार चूंकि काउंटर सवाल नहीं करते, pm modi से उनके पर्सनल जीवन पर सवाल पूछे जाते हैं, दैवीय शक्तियां बताई जाती हैं, उनसे कहा जाता है कि आप थकते क्यों नहीं हैं, उनसे कहा जाता है कि आप लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने वाले हैं, खुद एंकर रिपोर्टर अपने मुंह से बोलते हैं। और जब ऐसा सुना जाता है तो सवाल खड़ा होता है कि क्या इंटरव्यू स्क्रिप्टेड होते हैं या फिर एंकर रिपोर्टर अपने से ही डर जाते हैं देश के प्रधानमंत्री से सवाल करने में।
जब बहुत सारे काउंटर सवाल किए जा सकते हैं उसके बावजूद कोई एंकर बहादुरी से काउंटर सवाल नहीं करता। मीडिया के सामने भक्ति करने के बावजूद पीएम modi सवालों को छेड़ने पर भी सुना जाते हैं कि आप गांधी परिवार के चापलूस हैं, आप बुजदिल हैं। इस तरह की भाषा का इस्तेमाल जब करते हैं और उनके चुटकुलों पर, मस्करी पर जब एंकर कुर्सी से उछल उछल कर ठहाके लगाते हैं, तब सवाल खड़े होते हैं कि क्या इंटरव्यू स्क्रिप्टेड थे। और ajit anjum ने यही चैलेंज किया है कि अगर उनकी बात गलत है तो साबित करके दिखाएं। Manak Gupta और Rana Yashwant ने पीएमओ में इंटरव्यू नहीं किया है, यह बैकग्राउंड से साबित होता है। तो ajit anjum के सवालों का जवाब उन एंकरों को देना चाहिए कायदे से जिन चैनलों का नाम ajit anjum ने अपने ट्वीट में लिया है। आप एंकरों में इस बात की होड़ को लेकर क्या सोचते हैं कि पीएम modi बेबाक इंटरव्यू करते हैं? अगर वाकई ऐसा है तो एक आध तीखा सवाल भी इन एंकरों को दिखाना चाहिए कि पीएम modi की बोलती बंद कर दी हो भ्रष्टाचार के मुद्दे पर। क्या किसी एंकर ने अजीत पवार का नाम लेकर पूछा पीएम modi से? क्या अशोक चव्हाण का नाम लेकर पूछा कि आप इन पर गंभीर आरोप लगाते थे, राज्यसभा कैसे भेज दिया? इस तरह के सवाल करने की हिम्मत आखिरकार क्या कोई दिखा पाया? आप पीएम modi के इंटरव्यूज को लेकर क्या सोचते हैं और ajit anjum ने जो खुलासे किए हैं उसे लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।